कैसे हैं दोस्तों एक रिसंट रिसर्च के अनुसार एक नॉर्मल इंडियन एक तिहाई समाई फोन में निकालता है मतलब पूरे साल के वो अट्रासो गंटे फोन पे बिताता है जिसमें online railway ticket booking से लेके food order करने तक के 90% काम स्माटफोन से very easily हो जाते है और ये whatsapp, facebook, instagram जैसे social medias and pubg जैसे games होतो रही गए तो दोस्तों आपने कभी सोचा है कि जो स्माटफोन अपनी life का integral part अभिन अंग बन गया है और अपनी life को इतनी easy बना देता है उतना ही वो सामने अपनी body and brain को affect करता है तो मैं हूँ बज़फेक जो आज आपके साथ discuss करेगा स्माटफोन से होने वाली brain and body pay effect तो let's explore तो दोस्तों स्माटफोन से सबसे ज़्यादा अपनी आँखों को नुक्षान पहुचता है तॉल एडो यूनिवरसिटी ओहियो ने रिसर्च किया और पाया कि स्माटफोन से जो blue light निकलता है वो अपनी आँखों में poisonous molecules को grow करता है जिसकी वज़े से molecule degeneration होता है दिन में घंटों तक अपने Instagram, Facebook, WhatsApp को स्क्रोल करते रहते तो आपको पता है उस ताइम पे आपकी आँखों में molecule degeneration होता रहता है आप अभी यही सोच रहे होंगे कि molecule degeneration है क्या molecule degeneration एक ऐसी effect है जो अपनी retina को नुक्सान पहुचाता है जिसकी वज़े से दीरे दीरे अपना vision देखने की क्षमता कम होती जाती है यह ले जाती है मुझे दूसरे कारण के तरफ रात में सोने से पहले अपन Facebook, Instagram, WhatsApp को चेक करने के बाद ही सो जाते है जैसे कि मैंने बताया कि जो blue light retina को नुक्सान पहुचाती है उसके साथ साथ अपनी circadian cycle को भी disturb करती है अब यह circadian cycle है क्या तो यह वही clock है जिसकी वज़े से time to time नीद आती है, time to time भूग लगती है जिसको हम biological clock बोलते है तो अब आप सोच सकते हो कि अगर यह circadian cycle ही disturb हो जाए तो अपनी body में क्या effect आएगी यह कम नीद की वज़े से आपको दूसरे दिन सर दुखेगा uneasiness feel होगी, unhappy feel करोगे जल्दी कोई बात से irritate हो जाओगे, depressed हो जाओगे, bla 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 तो दोस्तो इसका एक ही उपाय है कि रात को सोने से 2 गंटे पहले फोन को side पे रख दो, even 4-5 feet दूर रखो sub notification बन कर दो, phone silent कर दो जिससे रात को आपको कोई disturbance ना हो अभी एक research में ऐसा पाया है कि over use of smartphone याद सकती को कम कर देता है तो चलो देखते हैं कि यह कैसे possible है तो पहले ही मैंने बताया कि रात को phone यूज करने से circadian cycle disturb हो जाती है उससे sleep cycle disturb होती है जिसकी वज़े से हमारे दिमाग में melatonin नाम का hormone बनना कम हो जाता है यह वही hormone है जो आपको deep sleep लेने में help करता है यह deep sleep गहरी नीन अपने दिमाग को detoxify करती है clean करती है जिसकी वज़े से अपने दिमाग में नई information लेने की जगा बनती है और old information को vanish करती है London University Institute of Psychiatry ने एक research में ऐसा पाया है कि deep sleep की वज़े से आपका brain power, memory power तो बढ़ता ही है उसके साथ साथ आपका IQ भी बढ़ता है तो अगर आपको याद सकती बढ़ानी है तो आपने बहुत बार सुना होगा कि physical exercise करने से intelligence बढ़ती है वो ऐसे कि physical exercise से अपने सरीर में blood circulation बढ़ता है जिसकी वज़े से दिमाग में भी blood circulation बढ़ता है ये blood circulation की वज़े से अपने दिमाग में neurons बढ़ते है ये वही neurons है जो अपने brain power को ज़्यादा बढ़ाता है तो दोस्तो फोन को side में रखो और exercise करो खेलो को दो तो चलो मैं तो चला exercise करने तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like this video and don't forget to subscribe my channel